शहरी विकास विभाग वाले मित्रों, टैक्स कलेक्टर और अन्य जो इसके अंदर भर्तियाँ हैं, जैसे कि सुनने में आ रहा था कि मुख्यमंत्री द्वारा ज्वाइनिंग लेटर दिए जाएँगे, जैसे कि सचिवालय रक्षक को दिए गए, अभियोजन अधिकारी और अन्य परीक्षार्थियों को भी दिए गए थे, उच्च शिक्षा निदेशालय में दिए गए थे। तो ऐसा ही खबरें मिल रही थी कि टैक्स कलेक्टर और अन्य के लिए ऐसा आयोजन किया जा सकता है जल्दी। लेकिन अब आज की आप खबर देख रहे हो, सीएम निवेश के लिए जाएँगे विदेश। तो कल जो है मुख्यमंत्री लंदन रवाना हो रहे हैं और चार पाँच दिन का उनका वहाँ पे कार्यक्रम है। ठीक है तो इसका मतलब है कि सितंबर भी गया, जैसे जुलाई अगस्त चला गया, नियुक्ति की राह देखते देखते वैसे सितंबर भी गया, ये मान के चलो। और दोस्तों जो देरी हो रही है उसकी वैल्यू केवल उन्हीं को ही है जो चयनित हैं, जिन्हें जॉब चाहिए। जो देने वाले हैं उनके लिए तो बस ये हो रहा है कि देखो एक हफ़्ते बाद तो हम दे रहे हैं ना, उनके ये हो रहा है कि हम सितंबर नहीं तो हम अक्टूबर में दे रहे हैं, अगस्त नहीं तो सितंबर में दे रहे हैं, लेकिन वो देते देते स्थिति वही आ जा रही है जो बात सही है ना, जिन्होंने पहले बोला था। जब शुरुआत में ये बात हो रही थी कि अक्टूबर में ज्वाइनिंग होगी तो उस समय सब यही बोल रहे थे कि अक्टूबर तो बहुत ही ज़्यादा दूर है और इतना दूर क्यों बोल रहे हैं। लेकिन अब तो यही लग रहा है कि अक्टूबर में भी हो जाए तो समझो गंगा नहाए। जैसे लक्षण चलते रहते हैं तो वैसे में उम्मीद कुछ है नहीं अब इनसे, कब क्या कर दें। अभी वहाँ के दौरे के बाद पता चला कुछ और है कार्यक्रम इनका, अचानक से निकल जाता है। तो जब सब कुछ तैयार है, बता रहे हैं कि ज्वाइनिंग लेटर लिख दिए गए हैं, सब कुछ है, तो निकायों को ये चाहे भेज सकते हैं। लेकिन जो शहरी विकास है, वहाँ के मंत्री हैं या सीएम है, वो चाहते हैं कि भाई हमें भी क्रेडिट मिले, इतनी बड़ी भर्ती हो रही है, 228 पद हैं अर्बन डेवलपमेंट में। तो जब क्रेडिट लेना चाह रहे हैं, लेकिन उसके लिए ये नहीं देख रहे कि वहाँ पे कितना लेट हो रहा है, जो चयनित हैं वो एक एक दिन के लिए परेशान हो रहे हैं। अब नेक्स्ट मंथ भी स्टार्ट हो जाएगा, है ना। तो दोस्तों क्या ही कह सकते हैं, इनके इसी प्रकार के लक्षण हैं। तो आगे उम्मीद तो यही थी कि इसी महीने के अंदर डेट आ जाएगी, लेकिन फ़िलहाल ये देखते हुए तो यही लग रहा है कि फ़िलहाल अगर नियुक्ति पत्र सीएम और मंत्री जी के हाथों बांटे जाने तो ये सितंबर में ये काम होने वाला है नहीं, इसकी डेट अब अक्टूबर में ही इंतज़ार करना पड़ेगा। तो कोई ना कोई ग्रहण काल के भर्ती हो जाती है ना जैसे, तो उसमें देर हम चलती रहती है देर देर, और कोई होती है जो हमारे बाद वाली कितनी क्लियर हो चुकी है। देखते हैं फिर आगे क्या अपडेट मिलती है, उसी के आधार पर आगे बताया जाएगा।